तो हमने उदाहरणों के बादे हम से देखा कि किस प्रकार से हम संपत्यों को चालू संपत्यों के अंतरगत वर्गिकरित कर सकते हैं अब जैसी कि हम बात कर रहे थे गैर चालू संपत्यों की तो इन शर्तों के अलावा अगर कोई संपत्या आती है हमारे सामने तो उन सभी संपति के शिर्चिकों को कई उप्शी स्च्राइब विभाजित घया जाता है तो इसके अंतरaborating प्रकार के अलग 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 संपति हम यहा पर देखते तेयา जैसी कि सबसे पहले इसके अंतर अता है स्थाई संपति जिसे हम जानते हैं पहले भी हमने इसकी सबसे पहले हम बात करें अगर स्थाई संपत्यों की तो स्थाई संपत्यों की बारे इनको खरीदने के लिए एक बार जब हम उनको पर्चिस कर लेते हैं तो लंबे समय तक उनसे लाप्राप्त होता रहता है तो इनी सब बातों को भी हम ध्यान में रखते हुए कुछ और इसके बारे में जानेंगे वास्तों में जब हम बैलेंशीट के दुष्टी कोंड से स्थ है संपत्या होती है इनको दो भागों में बाता जाता है अगर एक धेखे तो यह मूर्त इस्थाई शंपतिय होती है और दूसरा यह अमूर्त इस्थाई संपतिया भी हो सकती है जिनंगे हम tangible assets और non-t tangible assets के नाम से जानते हैं दूसरा वर्गे करन किया जा सकता है इसमें कि ये पूझे गत संपत्य जो कार प्रक्रति पर है यानि वरक इंप्रोग्रेस के अंतरगति इनके कैल्कुलेशन के जाती है और इसका ही एक दूसरा भाग होता है विकासाधीन जो संपत्या होती है जो development के प्रोसेस में जो काम कर रही है तो चार अलग अलग भागों में बाट कर हम इनका अध्यान करते हैं और साथ में अगर हम जाने की tangible assets जो है मूर्थ संपत्या जो है वो क्या है तो इनके बारे में हम सीधे सीधे से कह सकते हैं कि तो यह ऐसी संपत्या है ऐसी इस्थाई संपत्या है जिने हम देख सकते हैं छू बत्ते हैं मूर्थ अस्था ही संपत्यों की तु बिल्कूल मूर्थ संपत्यों के यह च् 63 लेकिन वास्तों में वो एक संपती के रूप में हमारे वैपार में रहती है जैसे हम बात करते हैं ख्याती की यानि की गुडविल की व्यपार की जो गुडविल है व्यपार की जो प्रसिद्धी है वो अपने आख में एक प्रकार से संपत्ती का रूप धारन कर लेती है स्थाई संपत्ती के रूप में वो आती है लेकिन क्योंकि उसे हम देख नहीं सकत संपतिया हैं वास्तों में संपति की रूप में कारे करती है लेकिन क्योंकि ये नौन टेंजिबल हैं इनको हम देख नहीं सकते चू नहीं सकते तो ये सारी जो संपतिया हैं NON Tangible meaningful assets, यानि कि अमूर्थ संपत्यों के अंतरगत आती हैं अब अगर बात करें पूधीगत कार 53 प्रगती पर इसके अंतरगत जो संपत्य आती है, तो इसके अंतरगत उन संपत्यों को शामिल किया जाता है, जो कि किसी कार इके निर्माण में लगी हुई है, वो कारे अभी समाप्त नहीं हुआ लेकिन सतत जारी है इसके अंतरगत जिन संपत्यों को इस्तमाल किया जाता है वो उन सारी संपत्यों को इसके अंतरगत शामिल किया जाता है चौथा जो इसका प्रकार हमने देखा विकासा धीन स्थाही संपत्या इसके अंतरगत उन सभी सं उत्पादन कारे में लगी हुई हैं तो उनको भी इस संपत्ति के अंतिगत शामील डिया जाता है अब अगर यहां पर बात करें गैर चालू निवेश की तो यहां पर हम देखते हैं कि ऐसे निवेश जो चिठे की तिथी से 12 माह से अधिक या संचालन चक्र की अवधी जिसे हम कहते हैं कि अगर हमने संचालन चक्र को कुछ भी हमारे सामने नहीं दिया गया तो उसको 12 माह की अवधी मिनिमम मान लेते हैं इस अवधी के बाद अगर ये जो निवेश होते हैं उसक प्रलेक में मूँच्वर्ण इन सब चीजllow पर जब हम निवेश displacement करते हैं तो इन सभी investment को हम गैर चालू निवेश के आंतरगत शामिल करते हैं औरिए शीटशक जो इसके लिए निवेश कर संपत्यां कई बार हम systemic की जो लिखांकर आय होती है वह कर योग यह आयसे कम होती है वास्तों में जो limitation जो निर्धारित के जाती है जिसके उपर अगर income जाती है तो कर tax जो है वो पेबल होता है और वैसे condition अगर नहीं बन पाई है यानि कि वास्तविक जो balance sheet जो दिखा रहा है income वो जो है वो कर योगी आयसे कम है तो दोनों के बीच का जो difference होता ह है उसी को हम यहाँ पर स्थगित करसंपत्यों के नाम से जानते हैं साथ ही एक point यहाँ पर हम देखते हैं दीर्ध कालीन रिण और अग्रीम यानि कि ऐसे रिण या अग्रीम loan and advances जो पेबल होते हैं संचालन चक्र की अवधी के बाद यानि कि चिठा बनाने की तिथी के बार माह की अवधी के बाद जो पेबल होते हैं दे होते हैं उन सभी रिण और देताओं loan and advances को हम इसके अंतरगत शामिल करते हैं साथ में हम इसमें देखते हैं कि जो देर्ध कालीन रिण और अग्रीम होते हैं इसके अंतरगत हम कुछ छोटे-छोटे विंदो को शामिल करते हैं उपशिर्शक के अंतरगत जिसके अंतरगत सबसे पहले हम देखते हैं पूझी और अग्रीम यानि कि वास्तों में ऐसा अग्रीम या ऐसा एडवांस या लोन जो स्थाई संपत्तियों को खरीदने के लिए दिया जाता है जैसे कि हमने पहले देखा कि कौन-कौन से स्थाई संपत्तियां उनको पर्चस करने के लिए जो लोन दिया जाता है जो एडवांस दिया जाते हैं उसे हम कैपिटल एडवांस यानि के पूंजी अग्रिम के नाम से जानते हैं दूसरा इसके अंतरगत आता है प्रतिभूती जमानती निक्षेब जिसे हम बोलते हैं प्रतिभूती जमानती निक्षेब और बहुत सारे रिन ऐसे होते हैं जो संबन्दित होते हैं उन सभी रिनों को इसके अंतरगत शामिल किया जाता है साथ में इसके अगले श्रिशक में हम गयर चालू संपत्तियों को शामिल करते हैं और अर्थ के अधार पर इसको देखा घृता है तो वास्तों में ये एक वर्ष या उसे कम समय के लिए जो जिन संपत्तियों का निर्मान किया जाता है तो सबसे पहले इसके अंतर गता गरट करें तो इसके अंद्रगत उन अंशो पर किया गया निवे शामिल होता है जो केवल साधारन अंशो के लिए किया जाता है यह वे अशोते है जिन पर भुपतान का जो अधिकार होता है वो पूर्वा धिकार अंश के बाद होता है या नाम से प्रतित होता है कि साधारण अंश है दूसरा जब यहानि कि पहले पूर्वादिकार अंशो को भुकतान कर दिया जाता है और उसके बाद जो राशी बचती है उसको कम्पनी की स्थितिक अनुसार समता अंशिधारियों को जिनका भुकतान किया जाता है एक विशेश बाती है कि समता अंशिधारियों पर जो भुकतान की राशी रहती है लेकिन पूर्वा दिकार अंशो पर जो भुकतान की राशी रहती है वो पूर्वा निश्रित होती है जैसे कि आपने पहले भी देखा होगा कि जब पूर्व प्रफाइंश की दे राशी है जो कि पहले से ही नरधारित कर दी गई है तीसरा जो इसके अंतरगत शामिल किया जाता है वो होता है सरकारी प्रतिभूतिया ट्रस्ट में अगर हम इंवस्मेंट करते हैं गौर्मेंट सेक्यूरिटीज में हम अगर कुछ पैसा लगाते हैं तो उसको इसके अंतरगत शामिल किया जाता है और यहां पर हम देखते हैं कि रिण पत्र या डेवेंचर में भी इंवस्मेंट किया जाता है जैसे कि हमने डेवेंचर वाले पूरे टॉपिक में देखा कि किस प्रकार एक कंपनी अत्रिक्त राशी की पूर्ति रिण पत्रों के जब बेचा जाता है तो उसमें जो निवेश किया जाता है उन रिण पत्रों को खरीदता है इन पत्रों में किया निवेश भी गैर चालू समपत् cytoyoung के अंत्रगत शामिल किया जाता है इसी तरह एक हमOkay mutual fund और दूसरा पारटनर्रशिप वाला एक investment है जिसके अंतरगत बहुत सारी पब्लिक और प्राइवीट कंपनियां लगी हुई है और इसके अंतरगत अगर mutual funds के अंतरगत किसी प्रकार का investment अगर करते हैं कोई company अगर करती है तो यह जो investment होता है वो गैर चालू संपत्यों के अंतरगत शामिल किया जाता है पार्टनर्शिप फंड के हम बात करें तो अगर पार्टनर्शिप फंड किसी प्रकार के शेयर डवेंचर इशू करते हैं अपने पूंजी को एकत्रित करतने के लिए तो उसके उसे जिसने खरीदा है वो जो निवेश होता है वो गैर चालू संपत्यों के अंतरगत शामिल किया जाता है तो यह तो हमने बात कहीं जबकि हम अन्य गेर चालू संपत्यों के अंतरगत विभिन मदों को शामिल करेंगे नेक्स्ट एक टॉपिक यहां जब हम बैलेंशीट बनाएंगे तो यहां हमको देखने को मिलेगा संपत्यों के अंतरगत स्टॉक या रहतिया स्टॉक के बारे में हमने पहले भी देखा है कि एक कंपनी जो है वो वर्ष भर जितने माल का उत्पादन करती है और वर्ष के अंत तक वो जितना बेच लेती है बाद में वर्ष के अंत में जिस दिन वो अपने बुक्स ओफ एकाउंट क्लोस करती है वहाँ पर जो उसका माल बचा रह जाता है बना हुआ वो उसका स्टॉक कहलाता है जिसे हम क्लोजिंग स्टॉक कहते हैं और फिर बाद में यही क्लोजिंग स्टॉक अगले वर्ष यानि कि जब से उसका वित्ते वर्ष प्रारंब होता है उस वर्ष के लिए ओपनिंग स्टॉ विल्यक्ष करने के लिए ुसका निर्मार्ण करने हैं लेकिन यहां पर हम केवल निर्मित माल के modifications के बात नहीं करते हैं कि माल को बनाने के लिए उसका निर्मार करनेकी के लिए हमने कbor च्छा माल रॉम मिटेरियल थो खरीड़ा था तो लिए यूज कर लिया और वर्ष के अंति तक वो raw material कितना बचा है तो वो भी कच्चे माल के closing stock और फिर next year जब हम उसको transfer करेंगे तो कच्चे माल के opening stock के रूप में उसको भी हम stock के अंतरगत दर्शाते हैं एक मौतमर बात बारे में यह है कि जो माल निर्माणा दिन है यानि निर्मित हो रहा है उसको वर्ष के अंतरगत में फिर शामिल कर देते हैं। जैसे कि हम बात करते हैं देनदारों की प्राप्तियां जिसके अंतरगत हम देखते हैं कि वो राशी जो एक वर्ष के दौरान प्राप्त हो जाती है जैसे कि हम बात करते हैं देनदारों की प्राप्तियों की इस तरह से जो प्राप्तियां जिनको हम लिखते हैं संपत्यों के साइड में यह सारी जो प्राप्तियां होती है यह व्यपारिक प्राप्तियों के अंतरगत आती हैं साथ ही एक टॉपिक हम देखते हैं इसमें नगद या नगद तुल नगद यानि कि जो हमारे पास cash है जिसे हम लिखते है cash in hand या हमारे पास bank में जो cash है जिसे हम कहते है cash at bank और नगद तुल यानि कि cash equivalent यानि इतने शेगरता से हम उसको cash में change कर सकते हैं और उनके डूबने के भी कोई संभावना नहीं रहती है जिसे हम चेक विनिमय विपत्र या हुंडियों को इसके अंतरगत शामिल करते हैं जिसे बहुत आसानी से बैंक के माध्य हम से कैश के रूप में परिवर्तित कर सकते हैं फिर इनी संपत्यों में शामिल किया जाता है अल्पकालिन रिड और और अगरिम जो बहुत कम समय यानि की एक वर्ष या हम कहें तो संचालन चक्र के अबधी के भीतर के लिए क्टी और इसी प्रकार हम इसमें शामिल करते हैं अन्य संपत्या अब बहुत सारी संपत्या हम को एशीव देखने को मिल जाती है जिने हम अभी तक हमने जिन शेर्षकों को अलग-अलग डिवाइड किया उसमें उनका नाम नहीं आया है तो जब हम practically इन questions को बनाएंगे क्रियात्मक प्रश्णों को हल करेंगे तो वहां हम देखेंगे कि बहुत सारी संपतियां ऐसी होती है जो कहीं भी किसी शेर्षक या प्रवदत वय अर्जित आय तो इस तरह की जो छोटे-मूटे इंकम होते हैं उन सभी को संपतियों से वो रिलेटेड होते हैं तो उन सभी को चालू संपतियों के अंतरगत शामिल कर लेते हैं दिनकर लिमिटेट की अधिक्रित पुँझी 50 लाग रुपे हैं जो कि प्रती 100 कंपनी ने 40,000 के लिए आविदन पत्र आमंतुरित किये जबकि 36,000 के लिए आविदन पत्र प्राप्त कर लिए वहास्त मांगे और प्राप्त के जिन पर 20 रुपए की अंतिम वाग प्राप्त नहीं थे नहीं कम्पनी ने 200 अंशों का हरन कर लिया जिसमें अंतिम्याचना की राश्री प्राप्त नहीं हुई थी तुलन पत्र में अंश पुंजी कैसे दर्शाई जाए इसके लिए खातों के तिपड़ी भी तयार देजिए इस प्रश्ण में हमको जो एक्विटीज है लाबिटीज है उन चैना से आई किस तरह से उसको शो करने के लिए हमको नोट्स ऑफ अकाउंट बनाना है जैसे कि अब्याट्यों में देखा की जो भी जिन मदों को यहां पर शो करते हैं उनके लिए हमको एक नोट्स ऑप अकायंस बनाना पड़ता है ताकि बहुत आसानी से हमको यह पता चल जैसे कि हमने वर्टिकल फॉर्म देखा अधिनिया में के अनुसार तो सबसे फॉर्स पॉइंट जो हमारा आता है वह आता है एक्विटीज एंड लाइबिलिटीज यानि समता इवन देटाइम और प्रेश्न के अनुसार हमको फिर देखना है कि इसके अंतरगत कौन-कौन से तो सबसे पहले यहाँ पर क्योंकि शेर होल्डर के बारे में इसको हम लिखेंगे उसके बार हम देखते हैं कि शेयर क्विटल जो है हमारी वह कितनी है तो अभी हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे और इसकी क्यालेशन करने के लिए हम नोचॉफ एकाउंस करेंगे तो नोट वाफ आकाउट्न जो हम रड़ी करेंगे तो हम देखेंगे सबसे पहले जो हमारी शेल कैपिटल है यह पहले लिफे प्रिर कैपिटल जिल्प में के पॉल्णाबर होती है उडिक्रिव कोरा-इस चेपिटल होती है तो इसे साब से मासानी से पता लगा सकते हैं कि टोटल जो नंबर ऑफ शेयर है वह जाएगा 50,000 और टोटल यह जो एमाउंट हो जाएगी शेयर कापिटल की वह जाएगी 50,000 या 50,000 या 50,000 या फिर प्रश्न भी इस पस्ट रूप से दिया गया है कि इस की जो टोटल अधिक्रित अंच पुंजी और शेयर कापिटल है यह लिखेंगे और क्लोस करेंगे अमाउंट को इशूट के बारे में हम देख रहे हैं आप प्रश्न में इस पस्ट रूप से बताय करेंगे और अब जो सब्सक्राइब एंड फुली पेड़ अप क्यापिटल है उसकी हम यहां पर एंट्री कर लेंगे अभिदत एवं पूंता समयदत जो पुंजी जी से हम कहते हैं तो यहां पर हम देख रहे हैं कि 35,500 जो है वो इसकी सब्सक्राइब बट नोट फुली पे इशु किये गए उसमें भी 500 जो शेर होलडर तह मिल पाई है कि 36,500 जो शेर है वो इशू किये गये थे और उसमें से 500 जो शेर नहीं किया और फुबड मिलक मिलना तों अब तो धनी चनल तो यहां पर अमाउंट कॉलम में 35,000 से इसकी एंट्री करेंगे और अब हमको देखना है कि क्या नहीं मिला इसकी कैलकुलेशन किस प्रकार से करेंगे तो एक तो प्रेस्ट में इस पस्ट्रोप से बता दिया गया है कि 500 जो शेयर होल्डर्स है उनसे 20 रुपय अंतिमां की रा रंब कर लिया गया पाइल आफसट कर लिगेंस स нажब करेंगे और अब हम नहीं किये का सिंधि यहां पर verified नहीं कि रहें तो 300 का 100 रुपीज से 30,000 की अमाउंट हो जाएगी और इसमें से हम मैनस कर देंगे calls in area यानि कि इस 300 में से कौन सी अमाउंट नहीं मिली तो प्रेश्ण में इसपस्ट कर दिया गया है कि 20 रुपीज नहीं मिला यानि कि 6,000 रुपीज नहीं मिले यानि कि केवल 24,000 रुपीज नहीं मिले हैं और अब हम इसमें एड़ कर देंगे फॉर्फिट किये गया जो शेयर से उस पर अभी तक मिल चुकी है जैसे कि हमने जब फॉर्फिचर आप शेयर वाला टॉपिज पढ़ा था तो वहां हमने देखा था कि जब हम फॉर्फिचर की फॉर्फिट करते हुए यहां पर एंट्री करनी है तो यहां हम देख रहें कि 200 शेयर पॉपिट किये गये हैं और उसका ट्वेंटी रुपीज 100 में से 20 रुपीज नहीं मिले इसका मतलब है कि 80 रुपीज ही अभी तक मिल पाए है और 200 इंटू 80 यानि कि 16,000 ऐसी अमाउंट है जिसको हम शेयर पॉर्फिचर के अंतरगर डाल कर लिखते हैं अगर हम जनरल एंट्री करते तो और फिलहाल यहां पर हमको बैले शीट में इसके अमाउंट लिखनी है तो पूरी कैलकुलेशन करने के बाद जो बैलनस आता है यानि कि 30,000 में से 6,000 जो एरियर है उसको हमन हमको बैलन शीट में हमको आम्माण्ट हमयं भी इंचे सिर्यूस करने नहीं अहांत यहां से क्यालकुलेशन कर ली है अब हम अपना जो बैले शीट अदो बैले चीट में पनाanızो इसको हम करनानी है हुं में मैं on tali ke rif te करनी है तो टोटल क्योंकि और कोई पॉइंट इसमें है नहीं जो क्यालकुलेशन होती है वह नोट्स आप अकाउंट नहीं होती है वह हमने अच्छे से कर लिए तो अब हम इस बैलेंशीट में 35,90,000 से एंट्री करके इसको क्लोज कर देंगे आरुशे लिमिटेड ने 5,010% रिन पत्र 100 रुपए प्रतेक का सम्मूले पर निर्गमन किया जो के 5 वर्ष पत्चाथ 5% प्रेमियम पर शोधन होता है इसके पंजी प्रविष्टी तथा कंपनी का सित्य विवरेंट पत्र भी तयार कीजिए सबसे पहले हम इसके लिए जब जनरल प्रविष्टी करेंगे तो हमने जैसे डवेंचर वाली चैप्टर में प्रविष्टी की थी एक तो डवेंचर को इश्यू करने की वहां पर हमको यह देखना होता था कि हम उसको सम्मूले पर निर्गमित कर रहे हैं बट्टे पर निर यानि बट्टे पर हो रहा है कि एड प्रेमियम यानि कि प्रेमियम पर हो रहे है उसके अकॉर्डिंग हम इसमें जनरल एंट्री करेंगी क्योंकि प्रस्ट रूप से दे दिया गया है 5000 डवेंचर है 100 रुपेस का एक डवेंचर है और सम्मूले पर यह निर्गमित किये गया और 5,200 यानि कि 5,00,000 यानि कि 5,00,000 इसके एंट्री करेंगे नेक्स्ट क्योंकि इनका रेडम्शन करना है तो यहां पर हमारी जनरल एंट्री हो जाएगी 10% डवेंचर अप्लिकेशन अन अलॉट्मेंट अकाउंट डेबिट लॉस ऑन इशू अप डेवेंचर अकाउंट ड अचाइबुद सब्सक्राइब करेंगे यह ज B करेंगे उसके बाद हमने जिसक destruction क्या हो रहा है इस में देंखर नर्ocy करते हैं कि अधाय हो तो और हम देख रहे हैं कि तो यहां पर हम देख रहे हैं कि डिसकाउंट तो किसी प्रकार कर नहीं है लेकिन 5 lakh का इडबेंचर है और रिडंप्शन इसका 5% प्रेमियम पर हो रहा है और जबकि यह निर्गमित पार रहने की सम्मूल ले पर हुआ था तो पूरी के पूरी जो प्रेमियम के अमाउंट है उसको हम लॉस और इशू आफ डेवेंचर मानेंगे 5 lakh का 5% यान 25,000 आजाएगा लॉस आफ डेवेंचर अकाउंट के डेविट साइट में अब नेक्स टू डेवेंचर अकाउंट में हम 5 lakh का क्यूंकि था हमने कल्कूलेशन करनी तो 5 lakh हम लिखेंगे तो डेवेंचर अकाउंट के क्रिडिक में और प्रीमियम जैसे के हमने काल्कूलेट किया था 25,000 जो प्रीमियम की अमाउंट है वह हम यहाँ पर लिखेंगे अब इसके आधार पर जब हम बैलेशीट रेडी करेंगे इसका तो सबसे पहले हम देख रहे हैं कि जो फर्स्ट टॉपिक जो होता है हमारा वर्टिकल बैलेशीट जब हम बनाते हैं तो इक्विटी शेयर और इसको हम करेंट और नॉन करेंट लिबिलिटीज में करेंगे तो यहां पर बहुत ज्यादा कोई नए पॉइंट नहीं दिये गया है कि वल डेवेंचर को इशु किया गया है प्रेमियम पे उनका रेडंप्शन किया गया है दो ही पॉइंट दिख रहे हैं तो छोटी से एक बैलेशीट हम डेडी करनेंगे एक्विटी शेयर और लाइबिलिटी इसकी हेडिंग होगी और इसमें फर्स्ट जो पॉइंट आएगा कोश्यन के कॉड़ी वो होगा नौन करेंट लियाबिलिटी और उसमें हम दो चीजों को शामिल करेंगे क्योंकि प्रेशन में जो डेवेंचर इशु किये गया है नौन तर्म वो बॉरॉइ और फाइफ लाइबिलिटी इसकी होती है वो प्रेमियम है यहां पर क्यूंकि इशु के साथ साथ जो प्रेमियम था उसकी अमाउंट हम यहां पर लिखते हैं तो वो लॉसम शेयर ऑफ डेवेंचर कैंटर का जो हमने काल्कुलेशन की थी 25,000 उसकी हम एंट्रिया करेंगे त जो हम wert of assets के बात करेंगे और non current assets 20,000 यहां पर entry करेंगे और उसके बाद जब current assets हम लिखेंगे तो पर हम लिखेंगे cash and cash equivalents जिसको हम हमने issue जब किया था हमने debenture उससे में हम पूर प्लस जो current assets हम लिखेंगे क्योंकि इसमें जो 25,000 की प्रीमियम की amount है उसमें से हम 20,000 जो है उसके dividend की अधार पर उसको अलग कर देंगे जिसको हम हमने other non current assets माना है और बाकी जो 5000 है वह हम other current assets के इंतर करेंगे 5000 से तो टोटल जब हम इसका करेंगे तो हम देखते हैं कि liabilities जो है equity shares and liabilities वह 5,25,000 से close होती है और assets भी टोटल जो हमारी वह 5,25,000 है company अधिनियम 1956 के अनुसूची चार के भाग एक के अनुसार company के चिट्थे में निम्न मदों को किस मुख के शिश्रक एवं उख शिश्रक भी दर्शाएंगे यहां पर हमने देखा कि company अधिनियम 1956 की अनुसूची चार के भाग एक के अनुसार जब हम संपत्ति और दायतों को शिर्षक और उप्षिर्षक में विभाजित करते हैं तो एक शिर्षक के अंतरगत कई उप्षिर्षक यानि कि कई मदों को शामिल किया जाता है यहां पर हमको किसी प्रकार की calculation नहीं करनी है बल्कि एक टेबल बनाना है हमको और उसमें यह दर्षान का यह जो तीन पॉइंट यहां पर दिये गए यह किस मुखी शिर्षक और उप्षिर्षक में शामिल किया जाएंगे लेकिन यहां सबसे पहले हमं चार कोन से आईटम जो कुश्जन में दिये गए उसकी करेंगे और फिर दो हैडिंग होते हैं जिन में हम एक को मेजर हैडिंग यानि में जो टॉपिक होता है वो कहते हैं उसके अंतरकत बहुत सारी सब हैडिंग होती है तो लास्ट फोर्थ जो कॉलम है वो सब एडिंग के लिए जाएगा तो यहां पर question में हम first point देख रहा है भंडार एवं पूर्जे यानि की stores and spares और दूसरा देख रहा है प्रस्तावित लाभान यानि proposed dividend और तीसरा है computer software यहां पर first जो है भंडार एवं पूर्जे क्योंकि store and spares है इनको हम उत्पादन है उसके लिए हम इनका प्रयोग करते हैं तो यह current assets के अंतर गता जाएंगे और साथ ही हमको यह भी ध्यान में रखना है कि हमने जो table देखा है company अधिने 1956 के जो चिट्था balance sheet हमने देखिए उसको भी हमको ध्यान में रखते हुए इसका answer देना है तो यह जो store and spare है इसका major heading होगी current assets और उसके अंतर गतिये other current assets में आएंगी दूसरा proposed dividend जैसे कि हमने वीडियो में देखा proposed dividend यहाँ पर पूछा गया है तो वास्तों में इसके अपने heading होती है जिसे हम current liability कहते है और इसके अंतर बहुत सारी heading को शामिल किया जाता है तो major heading यहाँ पर हम लिखेंगे current liability और जो sub heading हो जाएगी other current liabilities उसके बाद थार्ड जो है computer software तो हम पहले भी हमने देखा कि computer software जो है वो non current assets के अंतरगत दिया गया है और वास्तों में क्यूंकि हम यहाँ पर computer software जैसे कि हमने पहले भी देखा यह non current assets के रूप में दिया गया है और वास्तों में जब हम sub heading लिखेंगे तो जो तो balance sheet के according यह intangible assets में आएगो और वैसे भी हम देखते हैं कि software के बात कर रहा है computer software के बात कर रहा है तो हाला कि यह तो assets है लेकिन हम उसको भौतिक रूप से महसूस नहीं कर सकते हैं इसलिए हम उसको non-tangible इसलिए हम इसको intangible assets के अंतर कर शामिल करेंगे कंपनी अधिनियम 1956 की अनुसुची चार के भाग एक के अनुसार कंपनी के चिठ्थे में निम्न मदों को किस मुखी श्रीट्रक्त एवां पूप श्रीट्रक्त में दर्शाएंगी पहला सहायक संचय सबसीडरी रिजर्व दूसरा खनन अधिकार माइनिंग राइट तैसरा डूबत रिनो के लिए आयोजन प्रोविजन फॉर डाउट फूल देप्स यहां पर भी इसके लिए हम चार कॉलम के एक टेबल का निर्मान कर लेंगे जिसमें सबसे पहले कॉलम में हम सीरियल नंबर लिखेंगे पर पर्टिकुलर थर्ड कॉलम में मेजर हैडिंग लिखेंगे और फॉर्थ कॉलम में सब हैडिंग तो फर्स्ट जो है सहायक संचय जिसे हम कहते हैं सबसीडिय रिजर्व तो जैसे कि हमने वीडियो में भी करके चोटे मुटे रिजर्व कंपनी बनाती है अपने चोटे मुटे को एडिस्ट करने के लिए तो इसे हम अधर रिजर्व के अंतरगत सब्सक्राइडिंग में डालेंगे सेकेंड पॉइंट हम देख रहे हैं माइनिंग राइट गुडविल पेटेंट इस तरह से हमने देखा कि कुछ ऐसे होते हैं जो एसे तो होते हैं लेकिन हम उनको देख नहीं सकते और वास्तों हमें अगर बात करें तो नॉन करेंट आसे के इंतरगत इसको हमने पढ़ा था औ और क्योंकि अमूर्थ होते हैं इनको हम देख नहीं सकते तो यह जो एसेट्स होते हैं वह इंटेंजिबल एसेट्स के अंतरगर आते हैं तो सब हेडिंग में हम आप पर इंटेंजिबल एसेट्स देखेंगे थर्ड जो पॉइंट है प्रोविजन पॉर डाउट्स फूल डैप यह ऐसा प्रोविजन है जो डेटर्स के लिए बनाया जाता है जिसमें राशी रूबले की थोड़ी वह संभावना रहती है तो क्योंकि यह एक प्रकार की लाइबिलिटी है और करिंट लाइबिलिटी के अं प्रोविजन के लिए बनाया जाते है इसलेस्कों शॉर्ट तर्म प्रोविजन के अंतरगत सबहेडिंग में लिखेंगें